Middle education के एक धमाकेदार वीडियो में आपका स्वागत है। ये वीडियो ना तो टॉपर सीरीज 2024 का है, ना ही है आपके pre board exam 2024 का। ये वीडियो मैं फायर करूंगा आपके वार्षिक परीक्षा वर्ष 2024 के लिए। पूरा का पूरा क्रेडिट वार्षिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को बनाया जा रहा है और क्रेडिट दूंगा मैं वार्षिक परीक्षा 2024 को। अगर आप कक्षा 10वीं के विद्यार्थी हैं, इस वीडियो को आपको पूरा देखना ही पड़ेगा। अगर आप नहीं देख रहे हैं तो सबसे बड़ी गलती आप कर रहे हो। मुझे पता है तुम कई सारे यूट्यूब चैनल में जाते हो और वीडियो को फुल टाइम वॉच नहीं करते हो। एंड फाइनली ये वीडियो सबसे अलग और सबसे यूनिक होने जा रहा है और ऐसा वीडियो मैंने आज तक कभी शूट नहीं किया है। आपको पता है कि इस बार का मेरा लक्ष्य है कि एमपी बोर्ड में कक्षा 10वीं के टॉपर में जो टॉप 10 लिस्ट होता है ना, उसमें Middle Education में कोई ना कोई स्टूडेंट आए और ये मेरा टारगेट है। ये मैंने टारगेट आपके त्रैमासिक परीक्षा से ही बना लिया था एंड इसी टारगेट को पूरा करने के लिए एक कॉपी लेकर के आ चुका हूं जिसमें कॉपी लिखने का सही तरीका बताऊंगा। एक चीज़ बताऊं, अपने आप में सभी स्टूडेंट्स अपने को बेहतर मानते हैं। सभी स्टूडेंट्स अपनी कॉपी लिखते हैं, अपने राइटिंग को अच्छी हैंड राइटिंग समझ करके और कॉपी सबमिट करके आते हैं। तो कुछ स्टूडेंट्स के नंबर बहुत अच्छे आते हैं, तो कुछ वहीं पर उदास और हताश हो जाते हैं कि यार मेरा नंबर क्यों नहीं आया, मेरे ज़्यादा उसका नंबर कैसे आ गया। एंड हमेशा पढ़ने वाले बच्चे के मन में यही रहता है कि मेरे से ज़्यादा उसका नंबर नहीं आना चाहिए, चाहे जो हो जाए। लेकिन जो स्टूडेंट्स पास करने के उद्देश्य रहता है उनकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन अगर वाकई तुम्हारे अंदर जुनून है कि हाँ मैं टॉप करूंगा इस बार और Middle Education से मैं पढ़ाई करता हूं, मैं टॉप करूंगा इस बार, टॉप करूंगा मतलब टॉप करूंगा, एमपी के टॉप 10 में अपना नाम लेकर के आऊंगा एंड Middle Education आपके लिए जो कुछ करता है वो करेगा। फाइनली एक मैं कॉपी लेकर के आ चुका हूं एक स्टूडेंट का, इनके कॉपी लिखने का तरीका मुझे बेहतर लगा और इसमें कुछ कमियां भी हैं, तो कमियों को आपके सामने उजागर करूंगा। जो बेहतर चीज़ है उसको भी बताऊंगा कि इन्होंने क्या अच्छा लिखा है। इसी प्रकार से अगर आप किसी, किसी भी सब्जेक्ट कॉपी मुझे भेजना चाहते हैं कि सर प्लीज़ हमारी भी गलतियों को देखिए और आपने कॉपी बेहतर लिखने का प्रयास किया है, आपको लगता है कि हम एग्जाम में टॉप करेंगे और कुछ कमियां रह गई हैं, तो आप अपने कॉपी मुझे ज़रूर शेयर करना। व्हाट्सअप का नंबर दिया गया है, मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, आप वहाँ पर अपना कॉपी भेज सकते हो। लेकिन ध्यान रखना, अगर आप कॉपी का सही तरीके से फोटो भेजोगे तभी मैं जाकर के वीडियोस बनाऊंगा, वरना नहीं। मेरे पास 50 ज़्यादा कॉपी आई हैं, लेकिन इन स्टूडेंट्स ने कॉपी का फोटो सही तरीके से क्लिक किया तो फाइनली इनका वीडियो आपके सामने आ गया है। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है seven four seven zero seven zero five and seven zero three. इस व्हाट्सअप नंबर पर आप आसानी से अपने कॉपी का बाकायदे पीडीएफ भेज सकते हैं, हम आपके गलतियों को उजागर करेंगे। तो चलिए अब हम फटाफट इनकी गलतियों को कवर करते हैं और इनकी क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं इसको भी देखेंगे। तो अच्छाइयाँ आपको सीखनी है यहाँ से और गलतियाँ आपको अवॉइड करनी है। सबसे पहले मैं इनका परिचय बता देता हूँ। ये बिलोंग करते हैं शहडोल जिला से और रघुराज क्रमांक दो स्कूल में पढ़ाई करते हैं। ठीक है, रघुराज क्रमांक दो स्कूल शहडोल का ही स्कूल है और एक गवर्नमेंट स्कूल है, उत्कृष्ट स्कूल है और अच्छे स्कूलों में से काउंट किया जाता है। ठीक है, मैं एक बार रघुराज स्कूल गया था, उसके गार्डन वार्डन तक गया था, ग्राउंड तक, अंदर कहीं नहीं गया, बस गार्डन तक गया था और घूम घाम के चलाया था। रघुराज स्कूल मुझे जाना था देखने। आगे बात करते हैं तो इनका नाम I think Ravi है, ये स्टूडेंट्स का नाम है रवि और रवि नाम के स्टूडेंट्स की कॉपी मैं आपके सामने एक्सप्लोर कर रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आपको देखिए, जब भी एक एक चीज़ यहाँ पर भरना हुआ करे तो बहुत अच्छे से भरा करिए, सुंदर राइटिंग से, क्योंकि यहाँ पर तुम सही तरीके से भरोगे तभी जाकर तुम्हारी कॉपी चेक होगी। और ख़ासकर तुम ध्यान देना अपने रोल नंबर को, इन्होंने सही तरीके से भरा, लेकिन अगर आप जितना बेहतर भर सकते हैं उसको भरिएगा रोल नंबर को, ताकि आपकी कॉपी प्रॉपर वे में चेक हो सके और आपका नाम बाकायदे ऑनलाइन दिख सके। नहीं फिर क्या होता है, जब कभी रिजल्ट निकलता है तो आपका नाम नहीं दिखता, कभी कुछ का कुछ दिखता है। इसका रीज़न ये रहता है कि आपने कॉपी को सही तरीके से फिल किया ही नहीं है। ठीक है, चलिए अब यहाँ से स्टार्ट होता है इनकी कॉपी लिखने का तरीका। सबसे पहले मैं सभी स्टूडेंट से अनुरोध करूंगा कि जब कभी आप लिखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर या फिर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आंसर ऐसे लिखते हैं, तो बेटा एक चीज़ ध्यान रखना कि इसके नीचे आपको अंडरलाइन करनी है और अंडरलाइन आपको ब्लू या ब्लैक पेन से करना है। कॉपी में केवल दो ही पेन यूज़ करना है, एक तो आपको ब्लैक और दूसरा ब्लू। बेहतर होगा कि आप दो पेन का यूज़ करें। जब क्वेश्चन नंबर हेडिंग डाल रहे हैं तो यहाँ पर ब्लैक से डालें, जैसे कि इन्होंने डाला। और आप ये डालने के बाद ना प्लीज़ बेटा ये अंडरलाइन जरूर करना, ये दो अंडरलाइन करना। इससे क्या होता है कि ये हाईलाइट हो जाता है कि अरे वाह, देखो अब देखो अलग दिख रहा है, अब देखो अलग दिख रहा है ना। बस ये दो अंडरलाइन जरूर करना। मेरे प्यारे बच्चियों, क्यूट सी बच्चियां, आप ये मत करना कि इधर हम फूल के डिजाइन बना रहे हैं, इधर हम सांप बना रहे हैं, इधर नांग बना रहे हैं, नागिन, ये मत करना। और एक चीज़ ध्यान रखना, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि यहाँ पे ऐसे लिखेंगे, माँ कसम सर, माँ की कसम आपने नंबर नहीं दिया, तो ये सब मत लिखना। अगर ये सब लिखोगे तो भाई कॉपी चेक करने वाले को होती है दिमाग ख़राब। जब हम लोग खुद कॉपी चेक करने बैठते हैं और कोई बच्चा ऐसा लिखता है तो बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब होता है कि ये माँ कसम, दुर्गा माँ की कसम, काली माँ की कसम, हनुमान जी की कसम, ये कभी मत लिखना, इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। तो इस प्रकार से आप बेहतर लिख सकते हो। बस यहाँ पर आपको दो अंडरलाइन करना है, पतले पतले बढ़िया बाकायदे कीजिए और आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले जैसे ही आपको कॉपी मिले तो कॉपी में एक साइड आपको इस प्रकार से हाथ से खींचना है, सेम ऐसे ही आपको इधर भी उतना ही स्पेस देना है, जितना स्पेस आपने इधर दिया उतना स्पेस आपको इधर देना है, लेकिन आपको लाइन नहीं खींचना, इस चीज़ को ध्यान रखना। जैसे यहाँ पर स्टूडेंट्स ने लाइन खींचना इधर चलता है, लेकिन इधर लाइन मत खींचना।
तो फिर बोलोगे सर इन्होंने तो बेहतर किया। हाँ इन्होंने बेहतर किया, यहाँ पर तो आपको बेहतर लग रहा है, लेकिन जब आगे बढ़ेंगे तो फिर आपको बेहतर में कमी खलेगी। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, देखो इसका सिंपल सा रीज़न क्या है। जब आप आंसर यहाँ से लिखना ऐसे ऐसे स्टार्ट करेंगे, यहाँ तक जाएंगे, फिर यहाँ से यहाँ तक जाएंगे, यहाँ से यहाँ तक जाएंगे, तो अगर इधर दोनों साइड लाइन खींचा रहेगा तो आपका आंसर आगे पीछे नहीं भागेगा। सपोज करते हैं कि इधर अपन यहाँ तक लाइन नहीं खींचे हैं, तो ये आंसर कोई हमारा यहाँ तक जा रहा है, तो कोई हमारा यहाँ तक, कोई यहाँ तक, कोई ना कोई इधर चला गया, कोई इतना ही चला गया, है ना, ये दिक्कत होता है। तो ऐसे में कॉपी अव्यवस्थित लगता है, तुम खुद देखो अव्यवस्थित लग रहा है। लेकिन यहीं पर यदि मैं इधर लाइन खींचा, यदि मैंने इधर लाइन खींचा, ठीक, अब मैं इसके बीचों बीच आंसर लिखने स्टार्ट किया, यहाँ से लेके यहाँ तक, इस लाइन तक जाने, इससे आगे नहीं, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक, तुम खुद बताओ कौन सा अच्छा लग रहा है। लो आप खुद बताओ कौन सा अच्छा लग रहा है, आप खुद बताओ, मैं नहीं बोलूँगा। नीचे वाला लग रहा ना अच्छा, बस इसीलिए बोलता हूँ इधर भी आपको हाशिया बनाना है। अब मन में प्रश्न उठेगा कि सर कैसे बनाएंगे, आपने अभी बोला थोड़ी देर पहले कि लाइन इधर नहीं खींचना है। जी हाँ, आपने सही सुना। तो कैसे बनाएंगे जरा सुन-, समझो ध्यान से बेटा। आपको सपोज करो कॉपी मिलेगी कुछ इस प्रकार से, ठीक, मैं कॉपी का चित्र बना देता हूँ यहाँ पर। कॉपी इसी प्रकार से मिलती है ना, एक सेकंड मैं बेहतरीन बनाने का प्रयास करता हूँ। ये समझो ये आपकी कॉपी हो गई, वन सेकंड यार, ये सही से इमेज बनेगा नहीं तो सही से तुम समझ नहीं पाओगे, और मैं चाहता हूँ तुम टॉप करो, तो तुम्हें टॉप करवाने के लिए मुझे जो करना पड़े, जैसे करना पड़े मैं करूँगा, ठीक। ये हुई सपोज करो तुम्हारी कॉपी, गॉट it. ये कॉपी हुई ना बेटा, तो इस कॉपी को कर लो फोल्ड, मतलब ये वाला जो पेज है इसको भी कर दो फोल्ड, तो फोल्ड करके ये इसके ऊपर आ जाएगा, बोलो हाँ आ गया। अब जब इसके ऊपर भी आ गया तो इस कॉपी को फिर एक बार फोल्ड मारो, ठीक, एक बार फोल्ड मारोगे तो ये छो-, कॉपी हो जाएगी छोटी और आ जाएगी इतनी मोटी, ठीक। जब मोटी आ गई तो इस साइड के कॉर्नर को तुम मोड़ दो, थोड़ा सा मोड़ दो, मोड़ दो मतलब इसको ऐसे पलटा दो, मोड़ दो, ठीक है। किसी दिन मैं कॉपी के आपके सामने दिखा दूंगा लाइव आकर के, ठीक है। अभी तो कॉपी मैं हाथ में नहीं लिया हूँ, नहीं तो दिखा देता। इसको फोल्ड कर दो तो इधर बन जाएगा, लाइन बन जाएगा, और खोल दो कॉपी को तो इधर भी लाइन बन जाएगी, इधर भी लाइन बन जाएगी, लेकिन लाइन नहीं खींचा होगा, बस लाइन सीधी सीधी बन जाएगी। मतलब इधर जितना हाशिया छूटेगा उतना इधर ही हाशिया छूटेगा। हो सकता है ये चीज़ बहुत सारे स्टूडेंट को अभी समझ में ना आया हो, टेंशन मत लो, जब मैं लाइव आऊँगा एक कॉपी लेकर के तो आपके सामने समझा दूंगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब देखो एक और गलती इन्होंने क्या किया, इनके लिखने का तरीका बहुत अच्छा है, लिखावट आपको ऐसे ही करना है, इस चीज़ को ध्यान देना, ठीक। लिखने का तरीका बहुत ही अच्छा है, बहुत ही प्यारे तरीके से उन्होंने लिखा है। देखो जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर लिखा है तो पहले इन्होंने बी नंबर लिखा है, फिर आंसर लिखा है, वेरी गुड, यही तरीका अपनाना है। सी नंबर लिखा है, फिर उन्होंने आंसर लिखा है, बी नंबर लिखा है, फिर इन्होंने आंसर लिखा है। अब आंसर की तरफ मैं नहीं बात करूंगा, ठीक है, आंसर सही है गलत है ये चीज़ मैं नहीं देख रहा हूँ, मैं कॉपी लिखने का तरीका बता रहा हूँ, ठीक। इन्होंने बी नंबर लिखा फिर आंसर लिखा, इन्होंने सी नंबर लिखा फिर आंसर लिखा, ये इनका तरीका बहुत ही अच्छा है। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि केवल बी बी लिख देंगे, बी सी डी ये लिख देंगे, और बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि ये बी सी भी ना लिखेंगे, ये भी ना लिखेंगे, केवल answer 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 answer, ये कभी मत करना, ठीक है। वैसे कॉपी चेक करने वाले तो होश में आकर चेक करता है, लेकिन कभी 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 ऐसे हो जाते हैं कि कुछ लोग पी पा की कॉपी चेक करते हैं, मैं तुमको बता रहा हूँ ईमानदारी से, ठीक है। तो ये भी लिखो और ये भी लिखो ताकि उसको क्लियर हो कि हाँ बेटा इसलिए लिखा है, और कॉपी चेक करने में उनको आसानी होगी और वो खुश होकर के दिल से दो चार नंबर अगर एक्स्ट्रा दे भी दिए तो तुम्हारे परसेंटेज बहुत अच्छे बनेंगे। इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक। तो इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखना। अब देखो बेटा, जैसे ही आपका आंसर कंप्लीट होता है, जैसे प्रश्न क्रमांक एक उत्तर कंप्लीट हुआ तो सिंपल सा आपको दो पतली लाइन फिर से खींचनी है, ये इस प्रकार से, ठीक। और ये जो क्वेश्चन, ए, नंबर टू है इसको थोड़ी दूरी पे लिखना, यहाँ से जैसे स्टार्ट करना, थोड़ी डिस्टेंस छोड़ देना, इससे आपका कॉपी अट्रैक्टिव और बेहतर दिखेगा। ये देखो, देखो तुम खुद देखो ना, एक सेकंड मैं इसे इरेज करता हूँ, ठीक है, तुम समझना बात को। ये देखो हमने ऊपर अंडरलाइन किया था, ठीक है, हमने नीचे अंडरलाइन किया। अब तुम कॉपी को देखो, कॉपी तुम्हारी कैसी दिख रही है, अट्रैक्टिव दिख रही है नहीं दिख रही, तुम खुद बताना। लो लो बेटा तुम खुद बताओ, तुम्हारा स्पेशल, ए, मतलब एक क्राइटेरिया बन गया कि प्रश्न क्रमांक एक का उत्तर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे खत्म हो रहा है, ये कंप्लीट हुआ। ये गलती आप मत करना, बस इतना थोड़ी ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, ठीक ऐसे ही क्वेश्चन नंबर सेकंड में इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से कॉपी लिखी है। वेरी गुड बेटा, अगर आप ऐसे ही कॉपी लिखोगे तो डेफिनेटली आप अपने एग्जाम में बहुत ही अच्छे नंबर लेकर के आओगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब देखो प्रश्न क्रमांक तीन की इन्हीं थो-, इनकी थोड़ी गलतियां देखना। देखो बेटा इन्होंने ये गलती की, ये मैं पहले बता दिया अंडरलाइन वाली, ये तो तुम सुधार लोगे मुझे पता है। अब देखो जब टाइटल लिख रहे हो बेटा, टाइटल के नीचे केवल एक आपको लाइन खींचना है, केवल एक एक लाइन खींचना है। इससे क्या होता है, वो हाईलाइट होता है वो बिंदु कि हमारा टाइटल यहाँ से लिखा गया है, हमारा नोट यहाँ पे लिखा गया है, बस इतना और कर देना, बाकी कॉपी बहुत ही बेहतरीन तरीके से लिखे हो। अब देखो अगर अंतिम में लाइन खींचे होते तो ये आपका लाइन बराबर होता। देखो एक यहाँ तक गया, एक गया यहाँ तक, एक यहाँ तक गया, एक यहाँ तक गया, तुम खुद देख लो। अगर सपोज करो कि तुम्हारा ये लाइन ऐसे खींचा होता तो तुम्हारा हर एक का आंसर यहाँ तक आता, हर एक का आंसर यहाँ तक आता, हर एक का यहाँ तक आता, हर एक का यहाँ तक आता, ठीक, हर एक का आंसर यहाँ तक आता, इसके बाहर ये ना जाता और ये स्पेस तुम छोड़ देना, ठीक। वैसे तुम्हारे वार्षिक परीक्षा की कॉपी में स्पेस छूटा रहता है, ठीक है। यहाँ पर सर नंबर लिखते हैं क्या तुमने कितना नंबर पाया, ये बगल में ही लिखा जाता है, ठीक। कभी मैं वार्षिक परीक्षा की कॉपी ही लेकर के आ जाऊंगा और उसमें बता दूंगा लिखने का बेस्ट तरीका, तो ये गलती नहीं करोगे ना पक्का। चलो अब देखो आगे बढ़ती हैं। प्रश्न नंबर पाँच में आपने यहाँ पर जब ये हेडिंग डाला तो हेडिंग के नीचे आपको एक लाइन करना है और यहाँ पर आपको दो लाइन करना है, इस चीज़ को ध्यान रखना। और यहाँ पर नीचे केवल और केवल एक लाइन करना है, इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक। ये कर दोगे कॉपी बेहतरीन हो जाएगा। अगेन इंट्रोडक्शन के नीचे डैश करना है, इनके नीचे डैश करना है, इन सब के नीचे आपको डैश करना है, बाकी कुछ और नहीं करना है, ठीक। अब देखो वहीं पर मैं फिर दोहराऊंगा, देख लो। तो आप खुद बताओ बेटा, यदि यहाँ पर लाइन खींची होती तो ये आपका आंसर बराबर में आता या नहीं आता? आप खुद बताओ। ये क्या जो बढ़ा है, एक ठो यहाँ तक गया फिर एक ठो यहाँ तक गया, क्या ऐसा होता? नहीं होता ना। इसीलिए बोलता हूँ ये गलती मत करना और तुम खुद लिख करके देखना। आपके स्कूल के शिक्षक ने आपको कॉपी लिखने का बेस्ट तरीका बताया है क्या?
अगर बताया तो then बेहतर है, नहीं बताया तो यहाँ से अच्छे समझ लीजिए, ठीक। आगे बढ़ते हैं, बाकी इनके आंसर लिखने का तरीका बहुत ही अच्छा है, बस ऐसे ही लिखना है। देखो एप्लीकेशन लिखने का नया तरीका आया है, एप्लीकेशन ऐसे लिखा जाता है, इधर to the principal, to the headmaster, जो भी लिखना हो इधर लिखो, ठीक है। सब्जेक्ट का हेडिंग डालो, यहाँ से सर मोस्ट रिस्पेक्ट यहाँ से डालो, और ये जो your evidently होता है ना, तो पहले ये इधर लिखा जाता था, ध्यान से देख लो, पहले इधर लिखा जाता था, लेकिन अब ये इधर लिखा जाता है, तो आप भी इधर ही लिखना। आज भी बहुत सारे किताबों और गाइडों में ये जो थैंकफुल वाला सेंटेंस लिखा रहता है, ये लिखा होता है इधर, ठीक, लेकिन आपको इधर नहीं लिखना है, इसको उठा करके इधर लिखना है, इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक। इन्होंने बहुत अच्छी तरीके से लिखा, वेरी गुड बेटा, ऐसे ही लिखना है आपको कॉपी, ठीक। अब देखो जो जो गलतियां बताई वो सुधार लोगे ना, बस वही अंडरलाइन की गलतियां हैं, बाकी आपने बहुत अच्छे तरीके से कॉपी लिखा है। हाँ देखो अब प्रश्न क्रमांक सात में क्या करना है, जैसे एक का उत्तर हो गया, दो का उत्तर हो गया, इतना स्पेस आपको देना ही देना है, ठीक। इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से स्पेस दिया है। बहुत सारे बच्चे एकदम गुचुड़ गुचुड़ लिख देते हैं, वहीं पर एन लिख देंगे, वहीं पर फॉर्म लिख देंगे, वहीं पर रीच लिख देंगे। ऐसा मत करना, ऐसा करोगे तो साइड इफेक्ट डलेगा कॉपी चेक करने वाले के मन में, और वो काट सकता है, दिमाग खराब होगा, तो बोले हटाओ तो अलग करो यार, क्योंकि उसके पास आप बस की कॉपी चेक नहीं करनी होती ना बेटा। आप खुद सोचो, जब आपके पास एक हज़ार कॉपी दे दिया जाए कि तुमको एक, एक दिन में एक हज़ार कॉपी चेक करना है, वैसे एक दिन में उनका टारगेट होता है सौ कॉपी चेक करना, ठीक। उनको पैसा भी मिलता है कॉपी चेक करने का, एक कॉपी का I think दो या तीन सौ रुपये देती है गवर्नमेंट, ठीक, कॉपी चेक करने वालों को, तो उनको पैसा मिलता है। तो भाई एक बात बताओ, जब उनका टारगेट है सौ कॉपी चेक करना, सौ कॉपी चेक नहीं करेंगे तो उनके ऊपर प्रेशर आ जाएगा, अरे तुमने कॉपी चेक नहीं किया। तो कॉपी जब वो चेक करेगा सौ, तो जल्दी जल्दी चेक करेगा ना। एक दिन में सौ कॉपी चेक करना बहुत बड़ी बात होती है, समझ रहे हो, कोई मामूली बात नहीं है, तो बहुत बड़ी बात होती है, उसे जल्दी जल्दी चेक करना पड़ता है, उसको भी तो अपना टारगेट देखना है। और टाइमिंग क्या है, दस से छः, वही दस बजे गए छः बजे आ गए, दस से छः कितने घंटे हैं, वही आपका पाँच से छः घंटे हैं, ठीक, सॉरी दस से छः भी कहाँ, दस से चार तक रहते हैं भाई, चार तक रहते हैं, स्कूलिंग टाइम यही है, ऑफिशियल टाइम दस से चार, छः घंटे, छः घंटे में सौ कॉपी चेक करेंगे तो कैसे चेक करेंगे, तुम खुद देखो ना। देखो छः घंटे हैं, दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, बारह से एक, एक से दो, दो से तीन, तीन से चार, छः घंटे मिले, एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, छः छः छत्तीस, तीन सौ छत्तीस मिनट, तीन सौ साठ मिनट उनको मिला। इसमें आपको सौ कॉपी चेक करनी है, मतलब एक कॉपी कितने मिनट देना है, एक कॉपी देना है उनको केवल और केवल छत्तीस मिनट, सॉरी छत्तीस का के लिए एक कॉपी को केवल देना उनको तीन मिनट, ठीक, तीन, थ्री पॉइंट सिक्स मतलब तीन मिनट समझो। अब तीन मिनट में एक कॉपी चेक करनी है, कैसे कॉपी चेक करेंगे तुम खुद अनुमान लगा सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार से तुम इस चीज़ को ध्यान रखना। बाकी यही तुम्हारी गलतियां थी, बाकी तुमने कॉपी बहुत ही बेहतरीन तरीके से लिखा है। ऐसे ही लिखोगे तो डेफिनेटली आप मध्य प्रदेश के टॉप फर्स्ट रैंक में आओगे। देखो पढ़ाई सब करते हैं, कॉपी सब लिखते हैं, लेकिन लिखने का सही तरीका जिसको पता होता है वही सही तरीके से लिख पाता है। अब एक अंतिम गलतियाँ ध्यान रखना, देखो जैसे इन्होंने क्या लिखा, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर और, इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से लिखा है, अथवा को लिख दिया, बहुत अच्छे तरीके से लिखा है। आप इसके अलावा ऐसे भी कर सकते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का लिख दिया और बीच में लिखो और, और फिर डैश करो और फिर आंसर लिखना चालू कर दो। बाकी अगर ऐसे लिखे हो ये भी तरीका बेहतर है, ऐसे भी तरीके को फॉलो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। बाकी जिसका अथवा नहीं लिख रहे हो तो उसको अथवा मत लिखना, ऐसे लिखना जैसे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर। तो इस प्रकार से इनके पूरे के पूरे कॉपी को मैंने कवर कर लिया है। अगर ऐसे ही कोई और स्टूडेंट्स अपने अदर सब्जेक्ट की कॉपी भेजना चाहता है तो मुझे टैग करे, मैंने उनको अपना व्हाट्सअप नंबर बता ही दिया हूँ। एंड मैं उम्मीद करता हूँ अब तुम कॉपी बेहतर तरीके से लिख पाओगे। बोर्ड एग्जाम के लिए ज़्यादा समय नहीं बचा है, मात्र 20 दिन का समय बचा है। 20 दिन में तुम कॉपी कैसे लिखते हो, कैसे पढ़ाई करते हो, ज़्यादा अच्छे तरीके से मैंने तुमको समझा दिया। बाकी टॉपर सीरीज चलाया हूँ, डेफिनेटली तुमको टॉप कराऊंगा, टेंशन मत लो, बस मेरे साथ बने रहना। इधर उधर भटकोगे, 50 चैनल में इधर उधर के वीडियोस देखोगे तो लॉस आपको होना है, मुझे नहीं। बाकी आप समझदार हैं, अपना रिजल्ट आपको स्वयं बनाना है, बाकी आप एक एक चीज़ जानते हैं। मैं करता हूँ वीडियो को एंड, एग्जाम के लिए all the best, bye bye.